मौत के बाद सबसे बड़ा डर होता है असपलता लोग असपल होने से इतना डर्ते हैं कि वो अपने जीवन में कुछ करी नहीं पाते आज की ये स्टोरी एक ऐसी सक्स के बारे में है जिसे आज ये पूरी दुनिया जानती है लेकिन साइद दुनिया को ये नहीं पता कि वो उसे क्यों जानती है जैक मा चीन की एक छोटे से गाउं के रहने वाले हैं जिनकी आर्थिक इस्तिती इतनी खराब थी कि उनके घरवालों के पास उनके स्कूल की फीज का पैसा भी नहीं था जैक मा को 13 साल के उमर से ही अंग्रेजी सीखने का बहुत ज़्यादा ही सोब था और वो एक इंग्लेज से स्कूल में एडमिसन लेना चाहते थे लेकिन फीज ना दे पाने के वज़ए से वो बहां नहीं जा सके लेकिन क्योंकि उन्हें अंग्रेजी सीखनी थी इसलिए उन्होंने हार नहीं मानी और वो एक तूरिस्ट गाइड बन गए और बहां पर बहार देसों से आयोए लोगों को अपने देस में घुमाने लगे और साथ ही साथ उन्हें के साथ एंग्लिस बोलने का प्रयाज भी करने लगे जैक मा पढ़ने लिखने में इतने अच्छे नहीं थे वो कक्छा दो में तीन बार और कक्छा आठ में चार बार फेल हुए स्कूल की पड़ाई खत्म करने के बाद उन्होंने कालेज जाने का सोचा जहां पर उन्हें एंटरेंस एक्जाम देना पड़ा जिसमें वो पांच वार फेल हो गए इसलिए एक अच्छे कॉलेज में एंड़मी से ना मिलने के वज़े से एक साधान कालेज में अपना ग्रेजू से खत्म किया कॉलेज खत्म करने के बाद वो नौकरे ढूलने निकल पड़े और आपको जानकर हैरानी होगी कि जैकमा तीस से भी जाता जगह पर रिजेक्ट कर दिये गए उसी समय के एप सी चीन आया हुआ था जहां 24 लोग इंटरिव्यू देने के लिए गए थे जिसमें 23 लोग का सेलेक्शन हो गया और किबल एक आदमी का सेलेक्शन नहीं हुआ बो कोई और नहीं बलकि जैकमा थे इतनी सारी असफलताओं के बाद भी जैकमा ने हार नहीं मानी और आगे बढ़ते गए और उन्हें एक कॉलेज में नौकरी मिली जहां पर उन्होंने 9 साल तक बच्चों को पढ़ाया एक बार जैकमा अपनी अमेरिकन दोस्त के साथ अमेरिका गए और बहां उन्होंने पहली बार इंटरनेट इस्तमाल किया उन्होंने इससे पहले इंटरनेट का कभी इस्तमाल नहीं किया था और गो इंटरनेट पर चीन के बारे में खोजने लगी लेकिन उनको चीन के बारे में कुछ भी पता नहीं चला और उन्होंने सोचा कि क्यों ना एक वैपसाइट बनाई जाए जहांपर मैं चीन के बारे में सब कुछ रख सकूँ लेकिन चीन से फंडिंग ना मिलने की वज़य से यहां पर भी उन्हें असपरता का सामना करना पड़ा लेकिन इंटरनेट के बड़ते दोर को देखकर वो अमेरिका से एक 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 कॉमर्स बिजनिस का एडिये लेकर आए और उन्होंने ये बात अपने सारे दोस्तों को और परिवार वालों को बताई लेकिन किसी ने भी उन्हें सपोर्ट नहीं किया क्योंकि जैक मा के दोस्तों ने परिवार वालों ने ना तो कभी इंटरनेट चलाय था और ना कभी देखा था लेकिन जैक के एक दोस्त ने उन्हें सला दी अगर तुम सच में ये करना चाहते हो तो एक बार प्रयास करके देख लो लेकिन अगर कुछ गलत हुआ तो छोड़ कर वापस आ जाना और यहीं पर दुनिया की सबसे बड़ी एक ओमर्स कंपनी का जन्ग हुआ जिसे आज हम और आप अलीवाबर.com के नाम से जानते हैं अलीवाबर.com सुरू करने के बस चार साल में ही इन्होंने चीन की सबसे बड़ी एक ओमर्स कंपनी एवी को बाहर का रास्ता दिखा दिया आज ये सक्स चीन का सबसे अमीर प्रेक्टी बन चुका है इसकी वेबसाइट की सलाना कमाई 40 अरब डॉलर है दोस्तों असा बलता हैं हमें कितनी भी नरासाइं क्यों न देती रहें लेकिन हमें सबस्ता पाने की आसा कभी नहीं छोड़नी चाहिए